नमस्कार, SMN आप सभी का स्वागत है, मैं सहिता कुमार आप देखें SMN आज हमें राजी उगांदी वोन के सामने थी हाँ पर लोग धरना परदेशन पर बैठे हैं तो हम इनसे जाना चाहेंगे कि इनकी किस मद्दे को लेकि धरना परदेशन पर बैठे हैं साथ यह Airport Authority को प्राइवेट किया जा रहा है जो गवर्मेंट का डिसीजन है वो बिल्कुल गलत है इसलिए हम धरना पर बैठे हैं कि इस तरह का जो है जो डिसीजन गवर्मेंट का है वो गलत है और इसको चेंज किया जाए यह बदला जाए क्योंकि Airport Authority अपने आप में सक्षम है एर Airport बनाएं वह उसको प्राइवेट करें उनको प्राइवेट को दे दे यहां पर जो चीज एक समान रूप सा अच्छा चल रहा है तो वर्कर को इसendumे हमारे को हरास करने के लिए यह प्राइवेट किया जा रहा है क्यों किया जा जार लिएक नो बेंट हो यह इसी मुद्शे क को लेकर करके हम लोग अभी यह डिमोस्टेशन भी शुरू किया है आज धरने पर बैठें हैं तीन दिन तक हमारा धरना चलेगा फिर देखेंगे अगर सरकार नहीं मानती है तो आगे से आगे भी कोई कदम उठाए जाएगा सरकार के नीतियों के दिरोद में हम लोगिया करोंगे फिर और आगे बात बढाएंगे अगर नहीं हूँ तो इस्ट्राइक करेंगे वरकर के पास और क्या थियार होता है अपनी बात रखने के लिए step by stage management को कहा अभी आगे जो है सरकार के लिए बताया आगे सरकार नहीं मानेगी इस्टेप देरे देरे बढ़ाते रहेंगे सरकार को मानना ही पड़ेगा क्योंकि वरकर की बात को हमारे करमचारीयों की बात को तो सुनना ही पड़ेगा एक्चली जो सरकार एरपोर्ट का प्राइडिजेशन कर रही है उसके खिलाफ हम कर रहे हैं क्योंकि सरकार बिर्गुल गल्थ कर रही है जो प्रोफिट कमाने वाले एरपोर्ट से उनको प्राइवेट किया जा रहा है जो सरासर गलत है अगर सरकार को एरपोर्ट सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूरें ताकि सभी लेटिस्ट खबरें पहुंच सकें आपके सबसे पहले